हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में पेपर चिकन ड्राई कैसे बनाया जाता है। ये खाने में इतना टेस्टी होता है कि अगर आप इसको एक बार बना लोगे ना तो आप इसको बार-बार इसी रेसिपी को ट्राई करते रहोगे। और इसको बनाने के लिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, ज़्यादा ingredients भी नहीं चाहिए होते हैं, ईजिली आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने देखिए डेढ़ सौ ग्राम एक सौ पचास ग्राम boneless chicken लिया है। यहाँ पे मैं थाई boneless chicken का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो इसको बनाने के लिए चिकन ब्रेस्ट का यूज़ भी कर सकते हैं। छोटे छोटे अपने इसके पीसेस कर लेने हैं। सबसे पहले इसको मैरिनेट करेंगे, थोड़ा सा आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए, साथ में आपने इसमें थोड़ा सा aromate powder या चिकन पाउडर ऐड करना है। इसमें थोड़ी सी आपने इसमें कूटी हुई काली मिर्च डालनी है। काली मिर्च लेनी है आपने थोड़ी सी, उसको पैन में हल्का सा रोस्ट करके उसको कूट लेना है, उसका यूज़ कीजिएगा। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और अच्छी तरह से देखिए मिक्स कर लेते हैं। तो ये तो हो गई चिकन की मैरिनेशन। अब कोटिंग कैसे करेंगे? कोटिंग आपने egg से करनी है, तो थोड़ा सा आप इसमें egg वाइट डाल दीजिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो पूरे egg का यूज़ कर सकते हैं, egg योक का यूज़ भी कर सकते हैं फ्राई करने के लिए। साथ में आपने इसमें corn flour डालना है। तो क्या देखिए दो छोटे चम्मच भर के मैंने इसमें corn flour ऐड किया है और अच्छी तरह से चिकन को मिक्स कर लेते हैं। तो सबसे इजी और बेस्ट तरीका चिकन को फ्राई करने का यही है। इतनी इसके ऊपर कोटिंग होनी चाहिए और इतनी ही इसके ऊपर बाइंडिंग होनी चाहिए। अब हमें थोड़ी सी ना सब्जियां चाहिए होंगी। सब्जियों में मैंने एक प्याज लिया है और एक मैंने यहाँ पे हरी शिमला मिर्च ली है और एक पीली शिमला मिर्च ली है। इसमें से थोड़ा थोड़ा यूज़ करेंगे। तो देखिए प्याज को आपने इस तरह से ना डायमंड कटिंग में करना है, इस तरह से काट लीजिए प्याज को और इसके जो लच्छे हैं ना उनको अलग अलग कर देना आपने। ये देखिए सेपरेट कर दीजिए, प्याज कट गया। तो इसी तरह से आपने शिमला मिर्ची को भी काट लेना है। सब्जियों की कटिंग के बारे में भी पता होना चाहिए कौन सी कटिंग किस डिश में कैसे यूज़ की जाती है। ये देखिए शिमला मिर्च के अंदर जो वाइट पार्ट दिख रहा है उसको निकाल दीजिए इस तरह से, और वैसे ही आपने इसको भी डायमंड कटिंग में काट लेना है। अगर आपके पास पीली शिमला मिर्च ना हो तो सिर्फ ग्रीन शिमला मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। हरा प्याज डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा। तो ये देखिए हरे प्याज को भी आपने इस तरह से लंबा लंबा काट लेना है और इसके साथ में देखिए सारी सब्जियों की कटिंग होगी ना। यहाँ पे यहाँ पे मैंने शिमला मिर्ची प्याज काट लिया, हरा प्याज और थोड़ी सी हरी मिर्ची भी काट के रखी है। अब चिकन को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम में चिकन को फ्राई करने के लिए डालना है। अब मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हम जो चिकन को फ्राई करते हैं चिकन हार्ड हो जाता है, अंदर से जूसी नहीं होता है। तो आप मीडियम फ्लेम में ही चिकन को फ्राई कीजिएगा, आपका चिकन अंदर से एकदम सॉफ्ट और जूसी होगा। अगर आप हाई फ्लेम में चिकन को फ्राई करते हैं तो क्या होता है, बाहर से चिकन तो एकदम हार्ड हो जाता है, अंदर से चिकन कच्चा रह जाता है। और ये देखिए एक बार आपने चिकन को ना पलटे से हिला देना है ताकि चिकन के पीसेस आपस में चिपके होंगे ना वो छूट जाएँ। और क्या देखिए थोड़ी देर में आप देखेंगे ना चिकन ऑयल के ऊपर घूमना शुरू हो जाएगा। तो मैंने गैस की फ्लेम नहीं यहाँ पे बढ़ाई है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखी है, आराम से ही मैं चिकन को फ्राई कर रहा हूँ। चिकन को फ्राई होने में कितना टाइम लगेगा, कम से कम आठ से दस मिनट लगेंगे चिकन को फ्राई होने में। अगर आपने छोटे छोटे पीसेस किए होंगे, ज़्यादा बड़े पीसेस होंगे तो ज़्यादा टाइम भी लग जाता है।
और ये देखिए चिकन हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। पता कैसे चलेगा चिकन फ्राई हो गया है? तो चिकन के जो पीसेस हैं उनका वेट हल्का हो जाता है, कम हो जाता है। दूसरा, चिकन को काट के देख लीजिए। तीसरा, जब ऑयल में चिकन फ्राई हो रहा होता है ना, जैसे पानी जैसे बबल्स की आवाज़ आती है ना, वो भी बंद हो जाती है ना। तो इन तीन तरीकों से आप पता कर सकते हैं। अब इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने चाइनीज़ बोक ली है और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। साथ में आपने इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डालना है, तो दो छोटे चम्मच भर के मैंने इसमें लहसुन ऐड किया है। चाइनीज़ डिशेज़ है ना, लहसुन का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इनमें। तो मीडियम फ्लेम में आराम से लहसुन को पका लीजिए। इसके बाद आपने इसमें शिमला मिर्ची, प्याज, हरी मिर्ची सब कुछ इकट्ठा ही डाल देना है। ये जो हरा प्याज है ना, इसको बाद में डालेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा जब तक हमारी शिमला मिर्ची वगैरह थोड़ी सी पकेगी। अब गैस की फ्लेम हाई कीजिए, सिर्फ तीस सेकंड के लिए इन सब्जियों को पका लीजिए। ये कच्ची कच्ची सब्जियाँ होती है ना, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। देखिए मैंने पानी भी ऐड कर दिया है, तो ज़्यादा नहीं पकाना है आपने इनको। और इसके साथ में थोड़ी सी सीजनिंग ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच आप इसमें काली मिर्च डाल दीजिए, कूटी हुई काली मिर्च। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें aromate powder डालना है। aromate powder नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, घर में कई बार नहीं होता है। एक छोटा चम्मच इसमें मैंने wine vinegar डाला है, आप wine vinegar की जगह वाइट विनेगर यूज़ कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच soya sauce, light soya sauce का यूज़ किया है और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें ऑयस्टर सॉस डाली है। इन सबको अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम हाई करते हैं और हाई फ्लेम में लगभग तीस सेकंड के लिए इनको भी पका लेते हैं। और एक बार आपने इसमें ना नमक मिर्ची चेक कर लेनी है। थोड़ा सा आप इसमें corn flour डालिएगा, आधा छोटा चम्मच आपने corn flour लेना है, उसको पानी में घोल के इसमें यूज़ करना है। corn flour से ना ग्रेवी में थोड़ी थिकनेस आएगी, थोड़ी थिकनेस आएगी तो आपकी जो सॉसें जो आपने यूज़ की है ना इसमें सब्जियों के ऊपर अच्छी कोटिंग आएगी और चिकन के ऊपर भी अच्छे से कोट होंगी। हरा प्याज भी डाल दिया मैंने देखिए, और हरे प्याज को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब इसके बाद फ्राई किया हुआ चिकन ऐड कर देंगे और चिकन के साथ में आपने थोड़ा सा काली मिर्च का क्रश और ऐड करना ऊपर से, क्योंकि पेपर चिकन बना रहे हैं तो काली मिर्च का जो टेस्ट है वो अच्छा सा आना चाहिए इसके अंदर। इसके बाद अपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में तीस सेकंड तक चिकन को ना टॉस कर लेना सॉस के साथ में, ताकि सॉस थोड़ी सी ड्राई हो जाए, चिकन के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। और एक बार चिकन को आपने ना एक साइड में फ्राई करना है और एक साइड में आपने सॉस बना के तैयार करनी है। जब आप सॉस में चिकन को डालें, चिकन आपका गर्म होना चाहिए, इससे आपका चिकन बाहर से क्रिस्पी भी रहेगा और टेस्टी भी बनेगा।